लोगों ने अपनी उर्जाओं का इस्तमाल करना दूसरों को नुकसान पहुचाने के लिए सीख लिया है। ये सबसे गंदा कर्म होगा। आप कभी इसका दुरुपयोग मत कीजिए। आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि किसी को ठीक करके आपने एक बहुत महान काम कर लिया। अगर अपने जीवन के हर पल आप ऐसे हैं, तो आपने अपनी कर्म पहेली को 90 प्रतिशत सुल्चा लिया। बाकी बचे 10 प्रतिशत के लिए मैं हूँ। कर्म मतलब कार्य, चार तरह के काम किये जा सकते हैं, शारिरिक, मानसेक, भावनात्मक और उर्जा द्वारा। इन सभी में उर्जा द्वारा किया गया काम सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे लंबे समय तक रहता है। और सबसे ज्यादा मुक्त करने वाला भी, अगर सही तरीके से किया जाये तो, अगर आप इसे गलट धंग से करें, उर्जाओं द्वारा गलट धंग से किये गए कार्य का, किसी के जीवन पर प्रभाव कहीं ज्यादा होता है, गलत तरीके से किये गए शारिरिक, मानसेक और भावनात्मक कार्यों की तुलना में, तो गलत तरीकों से किये गए उर्जा कार्यों का क्या मतलब है? एक चीज ये की, दुर्भागिवश, मुझे ऐसी कुछ चीज़ें देखनी पड़ी, जो मैं नहीं देखना चाहता था. कुछ लोगों ने, जिनकी उर्जाएं थोड़ी लचीली हो गई, कुछ खास तरह के योग अभ्यास से, या खास तोर से, किसी एक विशेश दीक्षा से, उन्हें ने उसका गलत उपयोग करने की कोशिश की. ऐसे कुछ होवर स्मार्ट लोग हैं, जब आप उन्हें दीक्षत करते हैं, और जब ये हाली में हुआ हो, और वो उर्जा से फूट रहे होते हैं, तो वो इसका इस्तिमाल किसी और चीज़ के लिए करना चाहते हैं, वो इससे किसी पडोसी को इंप्रेस करना चाहते हैं, य या एक बहतर उदाहरन ये होगा, देखिए, आप किसी नकारात्मक काम को कई तरह से कर सकते हैं, एक तरीका ये कि आपने यहां बैठे हुए सोचा कि किसी को, जिसे आप पसंद नहीं करते, उसे मर जाना चाहिए, या उसे आप कैसे मारे, ये तक सोच लिया, इसका आप पर एक स्तर का प्रभाव होगा, एक दूसरे स्तर पर आपने बस सोचा ही नहीं, इसके साथ एक तीवर भावना भी जोड़ दी, अब इसका आप पर कहीं ज्यादा प्रभाव होगा, आपने इस विचार और भावना पर सच में काम कर डाला, अब इसका आप पर और भी ज्यादा गहरा प्रभाव होगा अब आप ये समझ रहे हैं कि अगर आपने ये चीजें की तो इसके परिणाम होंगे तो आपने एक नया तरीका खोज लिया आपने किसी ऐसे को ढूंड लिया जो कुछ खास तरह के उर्जा कारे करेगा जिससे कि ये आदमी जिससे आप पसंद नहीं करते मर जाएगा इस तरह का पूरा एक विज्ञान है चार में से एक वेद अथर्व वेद में ये बताया गया है कि कैसे उर्जाओं का इस्तिमाल अपने फाइदे और दूसरों के नुकसान के लिए किया जा सकता है आपने ये शब्द सुने होंगे जैसे काला जादू, वूडू और पिल्ली शून्यम या जो भी आप इने बोलें जहां लोगों ने किसी को नुकसान पहुँचाने के लिए उर्जा का गलत इस्तिमाल करना सीखा है एक बार आप किसी और पे उर्जा के स्तर पर प्रभाव डालने की कोशिश करते है अपने किसी फायदे के लिए अब ये सबसे गिरा हुआ और गंदा कर्म होगा क्योंकि इसका प्रभाव आप में बहुत गहरा उतरेगा क्योंकि आपने इसे करने के लिए अपनी उर्जाओं का इस्तिमाल किया इसलिए मैं शांभवी जैसी सरल प्रक्रिया में भी दीक्षित करने से पहले आपको इस दुनिया की मा बनने के लिए कहता हूँ ताकि आप कभी भी इसका दुर उप्योग ना करें आप सब को अपना ही देखें क्योंकि उर्जाओं में ये विस्तार एक बहुत गहरी जिम्मेदारी के भाव के साथ होना चाहिए उर्जाओं में ये विस्तार दूसरों को खुद में शामिल करने के गहरे आयाम के साथ होना चाहिए समावेश के भाव के बिना अगर आप उर्जाओं का इस्तिमाल करेंगे तो ये सबसे नीच कर्म होगा तो आप में से वो जो दीक्षा के बाद अपने जीवन में नाटकी रूप से परिवर्तन होते देख रहे हैं आपको इसका खयाल रखना ही होगा आपको इसका बहुत-बहुत ध्यान रखना होगा कि आप रूपांतरन की इस क्षमता का किसी भी, कभी भी किसी और चीज के लिए इस्तिमाल करने की कोशिश ना करें जाहिर है आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि किसी को स्वस्थ करके या और किसी तरह से किसी के जीवन के साथ कुछ करके आप एक बहुत महान काम करेंगे नहीं, ये सबसे गंदा काम होगा क्योंकि जब आप उर्जाओं के इस्तिमाल की कोशिश करते हैं पर अभी भी आप में गुस्सा बचा है अभी भी आप सीमाएं कीचते हैं कि आप क्या है, क्या आप नहीं है क्या आपका है, क्या नहीं है जब ऐसी चीजें अभी भी बची हैं तो आपको कभी भी उर्जा के स्तर पर कुछ भी करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए क्योंकि ऐसे किसी कारे का प्रभाव बहुत बहुत गहरा होगा इसलिए शांभवी जैसी बुनियादी प्रक्रिया में भी दिक्षित होने के लिए आपको इस दुनिया की मा बनना चाहिए और ये आपके कर्मों को परास्त करने का भी एक बहतरीन तरीका है अगर अपने जीवन के हर पल में आप समावेश के इस भाव के साथ जीएं जैसे आप सारी दुनिया की मा है और ये भेद ना करें कि क्या आपका है और क्या आपका नहीं है अभी शायद आप में ये भेद बचा रहे कि क्या आप हैं और क्या आप नहीं है पर कम से कम अगर आप क्या मेरा है और क्या मेरा नहीं है इसे खत्म कर दें तो आपने अपने कर्मों की गुत्थी को 90 प्रतिशत सुलजा लिया मेरा विश्वास कीजिए 90 प्रतिशत कर्मों के सभी आयामों में से आपने 90 प्रतिशत सुलजा लिया बाकी 10 प्रतिशत के लिए मैं हूँ